नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज में आप सब के लिए बहुती 54 वीडियो लेकर आया सुबह सुबह मनीमन बोले कि एक शब्त ना बीमारी ना शत्रू ना तंगी और ना हित्तों 100% हर चीज होगी आपकी मुठी में जै बजरंग बली की दोस्तों आपका हमारे इस चैनल में हा होती ज्यादा खास होता है काफी लोग इस बारे में नहीं जानते लेकिन सुबह के समय आपकी अंदर एनरजी स्टेट बहुत ज्यादा होता है जिससे आप अपनी और सुक्सम्रदी को आकशित कर सकते हैं लेकिन काफी लोग इस बारे में नहीं जानते अगर आपके जीवन करते हैं तो आप खुद ही देखेंगे कि कैसे आपके जीवन में सब कुछ अच्छा चलने लगेगा और आपकी सभी परिशानियां दूर होने लगेंगी इसके साथ ही आपको धन प्राप्ति के ने ने मार्ग भी मिलने लगेंगे काफी लोग इस समस्या से परिशान रहते हैं कि उनका ब्यापार बिल्कुल भी नहीं चलता या फिर नोकरी नहीं मिल पाती इस समय में बहुत ही ज़्यादा परिशान रहते हैं और चिंता में रहते हैं जिसकी बज़े से और भी ज़्यादा नुक्षान उन्हें उठाने पड़ते हैं तो दोस्तों अगर आपका करके जुरूर बताएं इस परियोग को करने से आप अपने अंदर एक गजब के बदलाव को महसूस करने लगेंगे आपके आसपास की एनर्जी काफी ज्यादा पॉजिटिव होने लगेगी जिससे आपका मन भी अच्छा रहने लगेगा क्योंकि दोस्तों मंतर में बहुत ज्यादा शक्ति होती है अगर आप इसका जाप करते हैं तो यह आपको सुक्संब्रदी वाली चीजे और भी ज्यादा तेजी से प्राप्त करने में मदद करता है सुक्संब्रदी वाले चीजे आपकी और खुदी आकरचित होने लगती हैं आपके आसपास की एनर्जी अब आप सोकर उठते हैं तो सबसे पहले आपको सिर्फ अपने हाथ देखने चाहिए ना कि अपना चेहरा देखना चाहिए ना ही किसी और का चेहरा देखना चाहिए आपको सबसे पहले अपने हाथ देखने चाहिए और दोनों हातों के हतेलियों को मिलाकर जो आदा चांद बनता है उसको देखकर आपको हमेशा अपने चेहरे पर लगा लेना चाहिए ऐसा करने से कैसा भी टेंशन आपकी जीवन में चल रहा हो वह बहुती चल्दी दूर हो जाता है और आपकी किसमत चबंगने रखती है आपके आसपास की एनर्जी तो पोजिटिव होती ही है इसके आसानी से याद भी रह जाएगा मंतर है ओम श्री जिहां दोस्तों सर्फ ये दो अक्षर का एक मंतर है जो आपको याद रखना है सिर्फ आपको ओम क्षरी मंतर का जाब करना है कोई आपके जीवन में परिशानी है या कोई भी चिंता है तो वैशा आपको द्यान रखे कि भीवा आपसे बिलकुल दूर हो जाएगी उस समय बहुत ही सुबह के समय बहुत ही ज्यादा पोजिटिव एनरजी होती है इसलिए आपको यह उपाय सुबह के समय ही उटते वक्त ही कर लेना चाहिए सबसे पहले अपने हाथों को देखें दोनों हाथों के हतेलियों को मिलाकर उसे सरफ 5 या 10 मिनट तक बैठ कर ओम श्री मंतर का जाब करें लेकिन दोस्तों आपको ध्यान लखना है कि जब भी आप सोकर उठते हैं तो सबसे पहला तार आपको यही करना है अगर आप 5 मिनट तक इस बीज मंतर का जाब करते हैं तो आप खोदी इसके फायदों को देख कर दंग रह जाएंगे जिससे कितने ज़्यादा फायदे आपको मिलेंगे जीवन में इसका अपनुमान भी नहीं लगा सकते दोस्तों आपको कोई भी परिशानी नहीं हो पाएग सुबह उठते ही सबसे पहले कार गही करना है अगर आप 2 मिनिट या 5 मिनिट तक इस मंतर का जाब करते हैं के बात उठते हैं तो पूरा दिन आपके आसपास एनरजी पॉजिटिव रहती है और सुक समर्दी बनी रहती है आप क्योरा कर्शित होने वाली सभी चीजे आपको सुकत प्रणाम देती हैं लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपको जाब करेंगे तो लगाता कई दिनों तक आपको इसका जाब करना होगा ऐसा करने से बहुत जादा जल्दी आपको उन सभी परिशानियों से मुक्ति मिल जाएगी जिन्होंने आपको उ सुबह उखते हैं या फिर सोते हुए होते हैं तो आपके आस्पास चो एक होती है वह आपको पोजिटिविए के दूर रखती है इसलिए आपको पर्योंग करने से पोजिटिव एन यह मिलती है और धन्प्राप्ति के नए-दैंशिके नय आपको अफसरपils होते हैं तो जर करने का पूरा-पूरा पर्यास करेंगे अच्छों आपको इस वीडियो को देंकर अच्छा लगा हो या और आप कुछflix से को जानका ने पराफ राफ पर आपकर बहुंत हुआं इज कर दो कर दूल